दर्शकों नमस्कार। आज के इस विशेष कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। अगर आप में हुनर है तो दुनिया की कोई भी ताकत, कोई भी मजबूरी आपके पैरों की बेड़ियां या बंधन नहीं बन सकती। अपने हुनर, हौसलों की उड़ान और काम के दम पर आप दुनिया में एक अलग मुकाम हासिल कर सकते हैं। इसीलिए आज के इस कार्यक्रम का हमने खास विषय रखा है जो है हरियाणा कौशल विकास मिशन। इस पर विस्तार से चर्चा करने के लिए, जानकारी देने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में उपस्थित हैं डॉक्टर विवेक अग्रवाल। आपको बता दें कि ये आईआरएस भारतीय राजस्व सेवा के अधिकारी हैं। डॉक्टर साहब, आपका कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
और इनके बारे में और भी आपको बता दें कि ये आजकल मिशन निदेशक हरियाणा कौशल विकास मिशन, हरियाणा चिकित्सा सेवा निगम और साथ ही कौशल विकास और औद्योगिक प्रशिक्षण के महानिदेशक और सचिव भी हैं। और बहुत सारी बातें हैं आपके बारे में, बहुत सारी उपलब्धियां हैं आपकी, लेकिन ख़ास तौर से आज हम चर्चा करेंगे हरियाणा कौशल विकास मिशन की।
जी।
तो जब इसकी शुरुआत की गई, कोई भी चीज़ हम शुरू करते हैं तो कुछ ना कुछ उसका उद्देश्य रहता है कि क्यों शुरू की जा रही है, तो इसका भी कोई उद्देश्य रहा होगा और जो फोकस के एरियाज हैं वो कौन-कौन से हैं, थोड़ा सा विस्तार से बताइए।
बिल्कुल। बिल्कुल। जो भी कौशल विकास के जितने भी मिशन हैं वो एक मेन एम के साथ सारे शुरू किए गए थे।
जी। हम्म, हम्म।
भी हमारे जो यूथ है वो जब पढ़ के निकलते हैं अपने कॉलेजों से, इंस्टीट्यूट से, स्कूल से, या जो वह ऐसे बच्चे हैं जो अपनी पढ़ाई पूरी नहीं कर पाते, तो उनका जॉब कैसे लगे, तो उनके जॉब को उनको जॉब दिलाने के लिए उनको स्किल की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है।
हम्म, हम्म। जी। हम्म। जी।
तो उनके जो स्किल के गैप को पूरे करने के लिए ये कौशल विकास के जितने मिशन हैं भारत में, उसी तरह हरियाणा का भी, तो इनका ये चलन शुरू किया गया।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी।
अभी इसके माध्यम से जो बच्चे ड्रॉप आउट हैं स्कूल में से, या बारहवीं में पढ़ते हैं, या दसवीं में ड्रॉप आउट हो गए, या कॉलेज से निकले हैं, आईआईटी आईटीआई से निकले हैं, पॉलिटेक्निक से निकले हैं, जिनको स्किल की और आवश्यकता है, या कुछ ऐसा भी यूथ है जो बहुत पहले पढ़ाई अपनी ख़त्म कर चुका है और आज की इंडस्ट्री के हिसाब से उसके पास वो स्किल सेट नहीं है जिसके कारण उसकी जॉब में डिमांड हो सके, इंडस्ट्री में डिमांड हो सके, तो उन चीज़ों को पूरा करने के लिए स्किल मिशन बनाए गए।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी।
इसके माध्यम से हम ट्रेनिंग देते हैं, बच्चों की स्किल की अपग्रेडेशन करते हैं या नई स्किल सिखाते हैं और फिर कोशिश करते हैं भी उनको उसी ढंग से नौकरी भी लग जाए।
हम्म, हम्म। जी। तो आपने कहा कि बहुत सारे कार्यक्रम हैं चलाए गए, बहुत सारे प्रशिक्षण हैं, तो अ, कुछ एक प्रशिक्षण जो दिए जा रहे हैं ख़ास तौर से और लोग जिसमें ज़्यादा इंटरेस्ट भी, युवा ज़्यादा इंटरेस्ट दिखा रहे हैं, कौन-कौन से प्रोग्राम्स हैं जो चलाए जा रहे हैं?
हाँ। हम्म। देखिए, स्किल के मिशन के अंडर कुछ ऐसे 490।
नब्बे ऐसे ट्रेड हैं या जिसको कह दीजिए जॉब रोल्स हैं जिसके ऊपर हम ट्रेनिंग दे सकते हैं।
जी।
लेकिन एक वक्त के जैसे अब आज अगर हम फ़िलहाल की बात करें तो तकरीबन 190 के करीब ऐसे जॉब रोल्स हैं जिनके ऊपर हम ट्रेनिंग प्रशिक्षण अपने कई अलग-अलग सेंटरों में उनको दे रहे हैं।
हम्म, हम्म। जी।
और जैसे कि बात करें वेलनेस एंड ब्यूटी, प्लम्बिंग का, वीविंग का, स्विंग का, हेयर ड्रेसर्स का, ये सारे ट्रेडिशनल, कारपेंटर का, ये सारे ट्रेडिशनल रोल हैं हमारी सोसाइटी में।
हम्म, हम्म। जी, जी। जी।
डाटा एंट्री, फिर कंप्यूटर से related data entry operator, Microsoft Office की ट्रेनिंग, फिर उसके बाद आजकल सबसे लेटेस्ट ज़रूरत है सॉफ्ट स्किल की, इंग्लिश बोलने की, सॉफ्ट स्किल की, ऑफिस में व्यवहार कैसा हो, आपका एक दूसरे के प्रति ऑफिस में व्यवहार कैसा हो, उन सब की ट्रेनिंग, ये सॉफ्ट स्किल मॉड्यूल है हमारा।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी।
इसके अलावा आज क्योंकि टेक्नोलॉजी का युग है, टेक्नोलॉजी दिन ब दिन बदलती जा रही है, तो उसको देखते हुए हमने एक इमर्जिंग टेक्नोलॉजी का प्रोग्राम शुरू किया है हरियाणा में, जिसके अंदर हम 5G टेलीकॉम के अंदर 5G नई जो टेक्नोलॉजी आ रही है उसके ऊपर बच्चों को प्रशिक्षण देना, रिपेयर का, मोबाइल के रिपेयर का उसके अंदर या 5G से रिलेटेड सारी टेक्नोलॉजी की जानकारी देना।
बिल्कुल। बदल रही है, बिल्कुल। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
इसी तरह इलेक्ट्रिक व्हीकल, अभी हीरो होंडा के साथ हमारा कोलैबोरेशन होने जा रहा है जिसमें हम इलेक्ट्रिक व्हीकल के साथ बच्चों को इलेक्ट्रिक व्हीकल की रिपेयर, मेंटेनेंस, उस पर प्रशिक्षण देंगे।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
इसी तरह से ड्रोन ट्रेनिंग, आजकल ड्रोन की बड़ी रिक्वायरमेंट है एग्रीकल्चर में, एजुकेशन सेक्टर में, फोटोग्राफी में, फिल्म मेकिंग में, हर जगह ड्रोन के जो चालक हैं और रिपेयर वाले हैं उनकी बड़ी ज़रूरत है, तो उनकी ट्रेनिंग हमने शुरू की हुई है।
जी, जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
इसी तरह से बहुत ऐसे और भी कोर्सेज हैं जिसके लिए हम निरंतर योगदान देने की कोशिश करते हैं भी बच्चों की स्किल और ऊपर हो सके।
जी, जी।
तो इसी तरह से हम देखते रहते हैं भी किस के जगह पे किस चीज़ की ज़्यादा ज़रूरत है, उस तरह से हम स्किल देने की कोशिश करते हैं।
जी, गवर्नमेंट बहुत सारी योजनाएं चलाती है ताकि जो लाभार्थी हैं वो जितने भी अभ्यर्थी हैं वो लाभ उठा सकें उन योजनाओं का।
बिल्कुल
लेकिन कई लोगों को यही पता नहीं होता है कि इन योजनाओं का लाभ कैसे उठा सकते हैं, पात्रता क्या चाहिए, तो वो थोड़ा सा डिटेल में बताएं तो आराम से लोग लाभ उठा सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। स्किल मिशन के अंदर स्किल देने के लिए हमने तकरीबन 30 के करीब प्राइवेट ट्रेनिंग पार्टनर्स को रखा है, जो समय समय हमारी एडवर्टाइजमेंट करते रहते हैं, लोगों को मोबिलाइज करते रहते हैं भी ये प्रशिक्षण दिया जा रहा है, इस प्रशिक्षण को आप आइए ज़रूर कीजिए।
जी। हम्म, हम्म।
एक तो हमारा ये है।
जी।
इसी तरह से हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर, हर जिले के जिला स्तर के ऊपर हमारी एक कमेटी बनी हुई है जिसको हम कहते हैं डिस्ट्रिक्ट स्किल कमेटी, जिसके चेयरमैन वहाँ के एडीसी करते हैं, जो वहाँ के ज़िले के एडीसी होंगे वो करते हैं।
जी। जी।
उसके माध्यम से भी ये प्रचार होता है भी ये सारे जी ट्रेनिंग प्रशिक्षण चलते हैं, आप इनको आइए, इनको ज्वाइन करिए और इस पर ट्रेनिंग ज़रूर लीजिए।
जी।
इसके अलावा हमारा अपना एक पीआर सेक्शन है जो हमारी पूरी public relation and media manage करता है, जिसके माध्यम से हम रेडियो पर, टीवी पर, बसों के पीछे और वैसे भी इश्तिहार देते रहते हैं, जिससे कि लोगों को पता लगे भी हमारा जो कौन कौन से प्रोग्राम चल रहे हैं और उसमें कैसे एनरोल होना है।
जी। हम्म, हम्म।
इसी तरह से हमारी एक वेबसाइट है मिशन की अपनी, जिसके H S D M dot G O V dot in पे, जिसके अंदर सारे जितने प्रोजेक्ट चल रहे हैं, कितने ट्रेनिंग हैं, किस पे ट्रेनिंग ली जा सकती है, आप उस पे ऑनलाइन एनरोल भी कर सकते हैं।
जी। जी। हम्म, हम्म।
तो मेरी दर्शकों से आप सबसे यही प्रार्थना है, जितने हरियाणा के यूथ हैं वो ज़रूर उस पे जो प्रशिक्षण लेना चाहते हैं उस पे एनरोल करें, ताकि हम उनको उनके जॉब रोल के हिसाब से प्रशिक्षण दे सकें।
हम्म, हम्म।
ये प्रशिक्षण जो हम देते हैं ये बिल्कुल निःशुल्क है, इसका सारा खर्चा सरकार लेती है।
जी, बहुत सारे ट्रेनिंग प्रोग्राम्स हैं, तो ऑब्वियस सी बात है कि सबका जो टाइम पीरियड है वो भी अलग-अलग होगा। अ, तो कितने मैक्सिमम टाइम पीरियड कितना है जो कार्यक्रम अ, रखे गए हैं जितने भी युवा हैं उनके लिए, और कितने टाइम बाद वो चेक किया जाता है कि एक्चुअल में स्किल डेवलप हो चुकी हैं, इनमें कोई चेक रखा जाता है, अ, वो थोड़ा सा बताइए।
ऐसा है, हमारे यहाँ मेन एक प्रोग्राम चलता है जिसको हम सूर्य प्रोग्राम कहते हैं, जिसके अंदर जिसका पूरा फुल फॉर्म अगर उसको बताया जाए तो skill upgradation and rehabilitation of urban youth है।
जी। जी।
तो वो सूर्य प्रोग्राम हम जब चलाते हैं, उस सूर्य प्रोग्राम के अंदर हमारे जॉब रोल्स के अंदर हम प्रशिक्षण देते हैं, उसकी ट्रेनिंग 300 घंटे से लेके 600 घंटे तक की है।
जी।
तो कहने का मतलब तकरीबन तकरीबन वो 40 दिन से लेके छः महीने तक के प्रोग्राम हम उसमें डेवलप करते हैं, जिसके अंदर वो ट्रेनिंग करते हैं।
जी।
ये हमारा एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है जो सूर्य स्कीम चलती है हमारी।
जी। हम्म, हम्म।
इसी तरह से हमारा एक प्रोग्राम आरपीएल प्रोग्राम है, जिसको हम कहते हैं भी जिनके पास बहुत अच्छी ट्रेनिंग ऑलरेडी है लेकिन उनके पास सर्टिफिकेशन नहीं है।
जी। हम्म। जी।
जैसे आप एक उदाहरण लेंगे भी प्लम्बर है, वो किसी अपने गुरु के साथ लगा हुआ था और उसने वो बच्चा से होते होते प्लम्बिंग सीख ली, लेकिन उसके पास कोई ऐसा सर्टिफिकेट या कोई ऐसी कोई मान्यता नहीं है जिससे वो कह सके भी मैं, मैं मान्यता प्राप्त प्लम्बर हूँ।
बिल्कुल। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
तो उनके लिए हमने एक प्रोग्राम चलाया है, आरपीएल प्रोग्राम जिसको हम बोलते हैं, जिसको कहते हैं रिकॉग्निशन ऑफ प्रायर लर्निंग।
जी। जी।
भी आपने एक लर्निंग करी हुई है, एक ट्रेड आपको आता है, उसके हम एक उसको एक 12 घंटे से लेके 40 घंटे तक की एक ट्रेनिंग देते हैं, अब जिसको रिफ्रेशर कोर्स कहते हैं।
शुरुआत में। हम्म। हम्म, हम्म। जी।
उसके बाद उसका एक एग्जाम लेते हैं, सर्टिफिकेशन करके उसको एक सर्टिफिकेट प्रदान करते हैं, ताकि जो वो आगे से ये कह सके भी हम मैं सर्टिफाइड प्लम्बर हूँ।
बिल्कुल।
तो एक ये हमारा प्रोग्राम चलता है, तो इसकी अवधि 12 से 40 घंटे के करीब होती है। तो ये दो हमारे फ्लैगशिप प्रोग्राम है।
जी।
इसके अलावा बहुत सी भारतीय सरकार की सेंट्रल सेंटर की योजनाएं चलती रहती हैं जिनके अवधि अलग-अलग होती है।
हम्म, हम्म।
भी प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के अंडर कुछ प्रोग्राम होते हैं, उनकी अवधि वैसे होती है।
हम्म, हम्म।
अर्बन डेवलपमेंट की मिनिस्ट्री के अपने एक प्रोग्राम हैं जिसको हम कहते हैं नेशनल लाइवलीहुड मिशन के अंडर कुछ प्रोग्राम है जिसकी ट्रेनिंग भी हम देते हैं, उनके प्रोग्राम की अवधि अलग रहती है।
जी। हम्म, हम्म। अलग रहती है, ठीक है।
लेकिन ये दो फ्लैगशिप प्रोग्राम सूर्य और आरपीएल, ये हमारे मिशन की मेन स्ट्रीम ट्रेनिंग प्रणाली है।
जी, तो बहुत सी बातें आपने बताई कि इस तरह से ट्रेनिंग कर सकते हैं। ट्रेनिंग के बाद लोगों को ये रहता है कि अब कौशल हमें आ चुका है, अब काम मिल जाए, क्योंकि बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा है। तो ऐसे में सरकारी या गैर सरकारी संगठनों के साथ आपकी कोई साझेदारी है कि उनको प्लेसमेंट उनकी करवा दी जाए, कुछ ऐसा है तो वो भी हमारे तमाम व्यूअर्स जानना चाहेंगे।
हाँ, तो उसके बारे में ऐसा है, जैसे ही किसी आदमी की या किसी भी व्यक्ति की ट्रेनिंग खत्म होती है तो उससे पहले सबसे पहले उसकी स्किल असेसमेंट की जाती है।
जी।
सर्टिफिकेट देने से पहले उसका एक घंटे का एक एग्जाम लिया जाता है।
हम्म, हम्म।
जो हमारी श्री विश्वकर्मा स्किल यूनिवर्सिटी है हरियाणा की, वो उसका पेपर लेती है।
हम्म, हम्म। जी।
वो एक घंटे का पेपर होता है जिसमें उसकी थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों टेस्ट होता है। जैसे ही वो टेस्ट होने के बाद वो सर्टिफाइड हो गया तो हमारे ये मान्य, ये एक कंपलसरी चीज़ है जिसको भी हम ट्रेनर नियुक्त करते हैं तो उसके ऊपर एक प्रतिबंध है भी वो सत्तर परसेंट लोगों को जॉब दिलवाएगा।
हम्म, हम्म। जी।
उसके बाद ही उसकी कुछ जो लास्ट की पेमेंट्स हैं थर्टी परसेंट से लेके पचास परसेंट प्रोग्राम पे डिपेंडिंग, उसको तब मिलेगी जब तीस से परसेंट पचास परसेंट वो उसको नौकरी दिलवाएगा।
हम्म, हम्म। जी।
एक माध्यम तो हमारा नौकरी दिलवाने का ये है भी जो हमारा ट्रेनर पार्टनर है उसके ऊपर ही हमने ये कंपलसरी कर रखा है भी आपको नौकरी दिलवानी पड़ेगी, तभी आप हम सरकार आपको ट्रेनिंग देने की परमिशन देगी।
जी। जी।
दूसरा, हमारे हरियाणा सरकार ने एक नया निगम बनाया है जिसको कहते हैं हरियाणा रोजगार निगम।
जी।
तो उसके अंदर जितने भी हरियाणा के अनएम्प्लॉयड लोग हैं या अंडर एम्प्लॉयड लोग हैं वो अपने आप को ऑनलाइन रजिस्टर कराते हैं।
वो काफ़ी आसान हो जाएगा काम लोगों को ढूंढना।
ऑनलाइन रजिस्टर कराते हैं जिसमें वो बताते हैं भी मेरे इस जॉब सेक्टर के अंदर मेरे को नौकरी चाहिए, तो उस नौकरी के जैसे हम लोगों को अपने को भी ट्रेन करते हैं हम उन पे भी रजिस्टर कराते हैं।
हम्म। जी। जी।
तो वहाँ से रजिस्टर कराने के बाद एच के आर एन एल की बाकी साफ काफ़ी इंडस्ट्रियों से उनकी साझ है, वो टाइम टाइम उनसे लेती रहती है।
जी। हम्म, हम्म।
इसी तरह से तीसरा हमारा हरियाणा का एक फॉरेन कॉपरेशन डिपार्टमेंट है, जो फॉरेन कॉपरेशन डिपार्टमेंट विदेश में नौकरियां ढूंढता है, वहाँ के लोगों के साथ तालमेल बनाता है और उसकी लिस्ट हमें भेजता है।
जी। जी। जी।
फिर उसके जॉब रोल के अकॉर्डिंगली हम बच्चों को या तो ट्रेन करते हैं या ऑलरेडी अगर ट्रेन किए हैं तो हम उनको उनकी लिस्ट भेज देते हैं, अभी इनकी नौकरियां बाहर भी विदेश में भी लगा दी जाए।
हम्म, हम्म। जी।
चौथा माध्यम यह है भी हमारा खुद मिशन का भी बहुत सी इंडस्ट्री के साथ कोलैबोरेशन है।
जी।
हम अपने लेवल पे भी एफर्ट करते रहते हैं भी जो हम बच्चे ट्रेन कर रहे हैं तो तीस परसेंट जो जिनकी नहीं मान थी ट्रेनर को कंपलसरी नहीं था देने का, तो उनको भी नौकरी दिलवानी है, तो उनको नौकरी दिलवाने का हम भी प्रयास करते हैं, भी काफ़ी इंडस्ट्री से बातचीत करते हैं, भी इनको नौकरी रखी है, उन इंडस्ट्रीज की बात सुनते हैं भी कैसी और इनको स्किल देनी है, उसके हिसाब से तैयार करके तो नौकरी दिलवाने की कोशिश करते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी। जी। जी, जो कि बहुत अच्छी बात है।
हाँ।
भौगोलिक तौर पे आपने बता दिया कि कितना विस्तार हो चुका है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक लोग जो युवा हैं उनको रोज़गार के अवसर उपलब्ध करवाए जा रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
अगर हरियाणा की बात की जाए तो अर्बन एरिया और ग्रामीण क्षेत्रों की बात की जाए, जो लोगों को आपने कौशल प्रदान कर चुके हैं, जो सीख चुके हैं, तो वो डाटा हम थोड़ा जान सकते हैं कितने लोगों को अभी तक प्रशिक्षित किया जा चुका है?
मेरे को डाटा बिल्कुल याद नहीं होगा, लेकिन जैसे पिछले साल हमने सत्तर हज़ार लोगों को ट्रेन किया, इस साल अभी तक हम पच्चीस हज़ार के करीब लोगों को ट्रेन कर चुके हैं और इस साल हमारे माननीय मुख्यमंत्री साहब ने टारगेट दिया हुआ अभी तक करीबन तकरीबन हमें दो लाख लोगों को ट्रेन करना है, जिसके लिए पच्चीस हज़ार ऑलरेडी हम ट्रेन कर चुके हैं, पच्चीस हज़ार की ट्रेनिंग चल रही है और आने वाले टाइम में हमें उम्मीद है भी हम दो लाख लोगों को ट्रेन कर देंगे।
जी। हम्म, हम्म। जी।
ए, एक तो ये डाटा हम ट्रेन कर दिया। उस ट्रेनिंग के डाटा के बाद एक हमने अब नई चीज़ भी शुरू करी है, ट्रेसर स्टडी।
जी।
जिस ट्रेसर स्टडी से हम आपने पहले जैसे प्रश्न में से पूछा था भी आप कैसे ये असेस करते हैं जो आपने स्किलिंग दी उसका फायदा आगे कैसे लोगों को हुआ या उसका इम्पैक्ट क्या हुआ, तो ट्रेसर स्टडी को आप इम्पैक्ट स्टडी भी कह सकती हैं, जिससे जितने हमारे पिछले पाँच साल के लोग ट्रेन किए गए हैं उन सबको एक फीडबैक सर्वे की तरह हम एक सैंपल क्वेश्चनेयर बनाए हैं और उनसे फ़ोन पे भी, ईमेल के दौरान, व्हाट्सएप के ऊपर वो सैंपल क्वेश्चनेयर उनको जाएगा।
हम्म। जी। बिल्कुल। हम्म, हम्म। बिल्कुल। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
उनसे ये जानने की कोशिश की जाएगी भी स्किल लेने के बाद आपकी लाइफ में क्या सुधार हुआ है या आपको कौन सी बेहतर नौकरी मिल पाई या नहीं मिल पाई, ताकि जो हम आगे आने वाले फ्यूचर में अपने मिशन का और सुधार कर पाएँ।
जी। हम्म, हम्म। जी।
तो ये दो तरफा तलवार होगी, एक ये पता लगेगा भी हमारी जो आज तक दी हुई ट्रेनिंग थी वो कितनी कारगर है और दूसरा हमारे आज तक की क्या कमियां रही हैं जिसको हम आगे आने वाले फ्यूचर में सुधार सकें।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी, अगर आपके व्यूज़ जानना चाहें कि ये जो मिशन चला है उससे युवाओं के रोज़गार की बात की जाए या फिर अर्थव्यवस्था की बात की जाए, कितना प्रभाव पड़ा है इस योजना का, आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, जब भी किसी की स्किल अपग्रेडेशन, देखिए आज की डेट में सबसे ज़रूरी है किसी भी इंडस्ट्री को कहीं लेने के लिए, इंडस्ट्री से हमारी बहुत वार्तालाप होती रहती है, तो इंडस्ट्री का सबसे पहला मुद्दा ये है भी हम नौकरियां देने के लिए तैयार हैं लेकिन हमें उस लेवल के ट्रेंड लोग नहीं मिलते।
हम्म। बिल्कुल।
तो जब हम ये ट्रेनिंग दे रहे हैं तो उन इंडस्ट्री का फीडबैक आ रहा है भी आपके यहाँ से बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ रहा है, हमारे को ट्रेंड मैन पावर मिल रही है और जब ट्रेन मैन पावर को नौकरी मिलेगी तो उनकी आमदन बढ़ेगी, उनकी आमदन बढ़ेगी तो जीवन सुधार होगा, उनका सुधार होगा तो समाज का सुधार होगा, समाज का सुधार होगा तो देश का सुधार होगा।
जी। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। जी।
तो ये मैं ये समझता हूँ भी मिशन की और जो भी ऐसी कोई भी ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो स्किल ट्रेनिंग देती हैं तो उसका मेन पर्पस ही है लोगों का लाइफ का सुधार करना, और वो कर भी रही हैं, बहुत इम्पैक्ट आ भी रहा है।
हम्म, हम्म। जी। जी, थोड़ी देर पहले आपने माननीय प्रधानमंत्री जी की बात की थी, तो 17 सितंबर को एक नई स्कीम उन्होंने अभी लॉन्च की है जो है विश्वकर्मा योजना। तो किसी तरह से वो इस प्रोग्राम से, इस मिशन के साथ जुड़ी है? अगर जुड़ी है तो इसमें क्या खास है?
तो माननीय प्रधानमंत्री जी ने सत्रह तारीख को एक स्कीम लॉन्च करी जिसका नाम है विश्वकर्मा स्कीम। विश्वकर्मा स्कीम के अंदर तीन पार्ट हैं, एक जो उसका एक मेन अंश है स्किल भी देना है।
जी।
तो ऐसे अठारह आर्टिसियंस हैं, बुनकर हो गए, सुनार हो गए, लोहार हो गए, मालाकार हो गए, बोट मेकर हैं।
हम्म, हम्म।
तो ऐसे 18 ऐसे आर्टिसियंस की ट्रेड को चुना गया है जिसको सरकार सपोर्ट भी करेगी, ट्रेन भी करेगी और उनकी ट्रेन को जो उनके पास ऑलरेडी स्किल है उसको अपग्रेड भी करेगी।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
सेकेंडली और वो उनका प्रचार भी होगा भी दूसरे लोगों को भी उनके साथ जोड़ेगी जो सीखना चाहते हैं।
जी।
तो ये विश्वकर्मा स्कीम बनाई गई है। इसके अंदर जो सेंटर की मिनिस्ट्री है MSDE, ministry of skill development and entrepreneurship, उसके माध्यम से वो ट्रेनिंग का नोडल एजेंसी है।
ji. हम्म, हम्म।
उस नोडल एजेंसी ने सारे मिशंस को, उसमें हरियाणा मिशन को भी, कौशल विकास के मिशन को भी कहा है भी जो ये विश्वकर्मा स्कीम का स्किलिंग का जो पार्ट है वो मिशन करेगा।
जी। जी।
तो उसके ऊपर काम ऑलरेडी शुरू हो चुका है, तीन चार मीटिंग हो चुकी हैं, लोगों की आइडेंटिफिकेशन शुरू हो रही है भी किन को हमने ट्रेन करना, वो सेंट्रल पोर्टल से ही रजिस्टर होंगे, वो वहीं से सेंटर की मिनिस्ट्री से रजिस्टर होके आएंगे भी किन को ट्रेन करना है।
जी। जी।
फिर उनकी ट्रेनिंग की प्रणाली कैसे रहेगी, 22 जिलों में हमने 22 जगहों पे ऑलरेडी आईटीआईज को अलाइन कर दिया है भी जहां उनकी ट्रेनिंग होंगी।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
रेजिडेंशियल प्रोग्राम है पाँच दिन का, तो उनके रहने की व्यवस्था, खाने की व्यवस्था, वो सब नॉर्म्स बने हैं, तो इसको सारा मिशन देख रेख कर रहा है।
हम्म, हम्म। जी, पूरी प्लानिंग हो चुकी है और किस तरह से
प्लानिंग हो चुकी है, अब उसको सिर्फ एक्शन में लेके आना है।
जी, बहुत खूब। आपने बहुत सारी चीज़ों को ध्यान में रखा है, बताया कि इस मिशन के अंतर्गत युवाओं को पूरी तरह से रोजगार देने की कोशिश की जा रही है, उनके कौशल को निखारने की कोशिश की जा रही है।
की जाती।
अगर आपसे जानना चाहें कि महिलाएं या दिव्यांग वर्ग जो है या फिर आर्थिक तौर से जो पिछड़े लोग हैं, कोई भी जो अनदेखा हो जाता है वर्ग, उनके लिए कोई इस, इसमें स्कीम है इस मिशन के अंतर्गत, तो वो भी हम जानना चाहेंगे।
देखिए, वैसे हरियाणा में पीपीपी एक बना हुआ है, परिवार पहचान पत्र।
जी।
परिवार तो पहला मुद्दा हमारा ये रहता है भी उस परिवार पहचान पत्र के अंदर हमने एक फैमिलीज आइडेंटिफाई की हुई हैं जिनकी फैमिली इनकम एक लाख अस्सी हज़ार से कम है, जिसको हम अंत्योदय परिवार बोलते हैं।
जी। बिल्कुल।
अंत्योदय परिवार, हमारा पहला मकसद ये रहता है भी अंत्योदय परिवार की, क्योंकि वो सारी स्कीमों के लाभार्थी वो अंत्योदय परिवार वाले, पहला हक उनका है।
बिल्कुल।
तो हमारी कोशिश ये रहती है भी किसी तरह से उन एक लाख अस्सी हज़ार के, के लोगों की ज़िंदगी में और सुधार लिया आया जाए। तो सबसे पहले तो हम ये कोशिश करते हैं भी हमारे जितने ट्रेनी हों कम से कम उनमें अंत्योदय परिवार के जितने लोग ज़्यादा से ज़्यादा शामिल हो सकें, वो एक हमारी कोशिश रहती है।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
दूसरा एक टारगेट हम लेके चलते हैं भी पिछड़े वर्ग S C, B C, O B C, S T ऐसे जो हैं, हमारे हर ट्रेनिंग का 10 से 15 परसेंट प्रतिशत ये कैंडिडेट ज़रूर होने चाहिए।
हम्म, हम्म। जी।
तीसरा, जैसे आपने बात करी दिव्यांग के लिए, अभी हम पीछे से हमने एक प्रोग्राम चलाया था जिसमें हमने दिव्यांग बच्चों के लिए बिल्कुल ट्रेनिंग उनको कई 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 स्किल्स के जैसे जैसे उनका जिस तरफ रुझाव था, अभी किसी को सिलाई में थोड़ा सा इंटरेस्ट था, किसी को पेंटिंग में था, किसी को कढ़ाई में था, तो उस तरह की एक ट्रेनिंग हमने चलाई जो बड़ी अच्छी रही।
हम्म, हम्म। जी। जी।
अभी उन्हीं ऑर्गेनाइजेशंस को जिसको हमने दिया था उनके बच्चे भी क्रिकेट भी खेल के आए हैं कहीं, तो ये एक अच्छी, इसी तरह से विमेन सेंट्रिक हमारी कई ट्रेनिंग्स चलती हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
जैसे हमने टू व्हीलर ट्रेनिंग प्रोग्राम चलाया था लेडीज़ के लिए, उनको एम्पावर करने के लिए भी उनको टू व्हीलर चलाना सिखाएंगे, जिनसे उनकी मोबिलिटी बढ़ेगी।
जी। जी।
हीरो होंडा के साथ हमारा कोलैबोरेशन था आज से साल पहले, उनको हमने टू व्हीलर सिखाया।
हम्म, हम्म।
इसी तरह से अभी वीएलसीसी के साथ हम टाई अप कर रहे हैं, ऑलरेडी फाइनल स्टेज पे है, जिससे ब्यूटी एंड वेलनेस में जितनी लड़कियां हैं जो, और पहले ब्यूटी एंड वेलनेस के प्रोग्राम लोकल लेवल पे पार्लर्स में जैसे चल रहे थे, अब, अब एक मान्यता प्राप्त वीएलसीसी हमारा सर्टिफिकेट, तो ऐसे वुमेन।
हम्म। जी।
इसी तरह से हमारे जेल इनमेट्स के बच्चे हैं, जो कि बच्चे हैं, जुवेनाइल्स हैं, जेल हैं, उनको भी हम प्रशिक्षण देते हैं ताकि जो जेल से निकलने के बाद उनकी जिंदगी में सुधार हो सके।
जी। हम्म। डॉक्टर विवेक अग्रवाल, बहुत सारी चीज़ें आपने बता दी। अब इतना ज़्यादा हमारे जो युवा हैं वो चीज़ें सीख चुके हैं, कोई सक्सेस स्टोरी तो ज़रूर होगी जो आप साझा करना चाहते होंगे और लोग भी मोटिवेट होंगे उसे सुनकर।
बिल्कुल। जैसे सक्सेस स्टोरी है, अभी पीछे से हमारे एक ट्रेनर थे, वो आए, उन्होंने बताया भी हमने कुछ बच्चों को फिल्म मेकिंग में ट्रेनिंग दी थी, तो उन्होंने कोई ऐसी एक फिल्म बनाई है, हालांकि मेरे को वक्त नहीं मिल पाया वो फिल्म देखने का, लेकिन सुनने में आया है, और सुनने में नहीं तो सच्चाई भी होगी भी, वो फिल्म को कई अवार्ड सेरेमनीज में प्रशंसा मिली है।
जी। हम्म, हम्म। जी।
तो मैं किसी टाइम पे वक्त निकाल के उसको मैं भी ज़रूर देखूं। एक तो हमारी सक्सेस स्टोरी ये है, दूसरी हमारी सक्सेस स्टोरी एक ये रही है, हमारे एक यहाँ कंपटीशन होता है वर्ल्ड लेवल पे, वर्ल्ड स्किल कंपटीशन जिसको हम बोलते हैं, ये पिछले हर दो साल के बाद होता है।
जी। हम्म, हम्म।
2022 में हमारे हरियाणा से चार लोग वहां पे कम्पीट किए थे और एक पदक भी लेके आए थे।
बहुत खूब।
तो वो स्किल ट्रेंड हमारे ही लोग थे हरियाणा के, जो स्किल ट्रेन करके। और इस बार भी सभी दर्शकों से मेरा अनुरोध है, जो भी हैं, हमने वर्ल्ड स्किल कंपटीशन 2024 में लियोन फ्रांस में है, उसके लिए हमने अपना ऑनलाइन पोर्टल रजिस्ट्रेशन के लिए जो भी बच्चे में जो भी प्रतिभाशाला है, जो भी स्किल है, किसी को मार्बल लेइंग की है, इस तरह की तकरीबन 50 के करीब उसमें स्किल्स हैं जिसमें आप रजिस्टर कर सकते हैं, जिसका हमारा चार लेवल पे फंक्शन प्रतियोगिता होगी।
हम्म, हम्म।
पहले जोनल लेवल पे, फिर रीजनल, फिर स्टेट और फिर नेशनल लेवल, और फिर एक इंडिया की टीम बन के इंटरनेशनल लेवल पे जाएगी। वो एक तरह का ओलंपिक्स है स्किल का।
जी। तो जी, बहुत कुछ जानने को मिल गया। आप स्टूडियो में आए और इस प्रोग्राम में स्किल डेवलपमेंट पे जो बात की जा रही है तो बहुत कुछ जो लोगों को नहीं था पता वो भी पता चला। कहते हैं कि जो युवा होते हैं किसी भी देश का भविष्य होते हैं और अगर बचपन से बच्चों में कोई भी चीज़ डाल दी जाए तो बड़े होते होते वो अच्छे से परिपक्व हो जाते हैं, बहुत कुछ सीख जाते हैं। तो ये जो ये जो कौशल विकास है, क्या ये स्कूल कॉलेजेस लेवल से ही शुरू किया जा रहा है? अगर है, जैसे कई बच्चे होते हैं वो ज़्यादा नहीं पढ़ते हैं, शुरुआत में भी आपने थोड़ा बहुत बताया था इसके बारे में, तो किस तरह की योजना है जो स्कूल लेवल पर या कॉलेज लेवल पर आपने शुरू की हैं?
तो जैसे स्किल मिशन की अगर हम बात करें तो हमारा मैंडेट यूथ को लेके है।
जी।
बच्चों के लिए प्रोग्राम अलग से एक रन हो रहे हैं, जिसके लिए हमने स्किल स्कूल्स खोले हैं।
हम्म, हम्म। जी।
जो हमारी श्री विश्वकर्मा यूनिवर्सिटी है, स्किल यूनिवर्सिटी है, वो उसको देख रहे हैं।
हम्म, जी।
तो एक तो स्किल स्कूल उन्होंने खुला है।
हम्म, हम्म।
बच्चों के जो ड्रॉप आउट बच्चे हैं, जो युवा हो गए हैं, जो अपनी पढ़ाई नहीं पूरा कर पाए, तो उनको एक ट्रेनिंग का माध्यम हम चला रहे हैं।
जी। हम्म, हम्म। जी।
जितने हमारे पॉलिटेक्निक आईटीआईज हैं, ये बच्चे यूथ में आते हैं, तो इनके लिए अब हमने प्रोग्राम ने एक नया शुरू कर रहे हैं, जिसको हम बोल रहे हैं सॉफ्ट स्किल मॉड्यूल।
हम्म, हम्म। जी।
तो इन सॉफ्ट स्किल मॉड्यूल के तहत ये अपनी, इसके अंदर हमने मॉड्यूल बनाया, एक तो सॉफ्ट स्किल सीखेंगे, ऐसे कई कोर्स डेवलप किए एंटरप्रेन्योरशिप के, मैनेजर के, जो ये बच्चे आज से एक साल बाद डिग्री पाने वाले हैं, तो इनको पहले से ही उस तरह की प्रणाली में डाल दिया जाएगा भी ये अपने आप को सशक्त महसूस करेंगे और जॉब ले पाएंगे।
हम्म। हम्म, हम्म। जी। जी, बहुत अच्छा है। अब अगर आपसे जानें कि अ, ये जो हम इतनी सारी बातें की हमने प्रोग्राम्स के बारे में और डाटा भी आपने बताया कि बहुत सारी चीज़ें हैं जो इसमें हो चुकी हैं। अगर आपके अनुभव जानना चाहें कि आपका अनुभव इस फील्ड में कैसा रहा, कौन-कौन सी चुनौतियां रही इस फील्ड में अ, और उनको आप अ, ख़त्म करके आगे और डेवलप करना चाहते हैं, और साथ ही साथ जल जीवन मिशन के बारे में थोड़ा-सा हमारे दर्शकों को बताइए।
पहले मैं जल जीवन मिशन की बात करूंगा। जल जीवन मिशन में हर घर नल और हर घर जल की एक हमारी रही है और हरियाणा एक ऐसा स्टेट है जो ये इसको पूरा कर चुका है।
जी।
तो उसके लिए अब हम एक प्रोग्राम चला रहे हैं जल जीवन मिशन के अंडर, जो भारत सरकार का प्रोग्राम है वैसे तो, लेकिन उसका ट्रेनिंग पार्ट हम चला रहे हैं, जिसके अंदर हम पंचायत के लोगों को ही सशक्त कर देंगे और कॉरपोरेशन और कमेटी के लोगों को ही सशक्त कर देंगे भी, वो उनकी अगर कोई नल की कोई समस्या, रिपेयर की, पाइप की, पानी की सप्लाई की कोई भी है, तो उसको हम पूरा कर देंगे।
हम्म, हम्म। जी।
ये 2 अक्टूबर से हम इस ट्रेनिंग को शुरू कर रहे हैं। 22 आईटीआई, हर जिले का एक आईटीआई, 22 जिले हैं हमारे, हर का एक जिला आईटीआई नॉमिनेट कर दिया गया है, जिसके अंदर पहले राउंड में हम 650 लोगों को ट्रेन कर रहे हैं।
हम्म, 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 हम्म। जी। बहुत खूब।
हर हर ब्लॉक से लोग आएंगे, रेजिडेंशियल प्रोग्राम है।
हम्म, हम्म। जी।
फिर वहीं पे बच्चों, वहाँ उनके रहने के, खाने पीने का सब अरेंजमेंट की तैयारी हो चुकी है।
जी।
बस अभी 2 अक्टूबर को इसको शुरू कर देंगे।
जी, इंतज़ार रहेगा हम सभी को।
हाँ, तो ये तो रहा जल जीवन मिशन को लेके।
जी। जी।
फिर आपने बात करी चुनौतियों की। देखिए, चुनौतियों की कोई सीमा नहीं, सबसे पहले है तो उसी तरह से अगर हम बात करें स्किलिंग के सेक्टर के अंदर जो सबसे बड़ी एक चुनौती है एवर चेंजिंग टेक्नोलॉजी की।
<laughs> बिल्कुल। हम्म।
हम इंडस्ट्री की डिमांड के साथ कदम से कदम मिलाने की कोशिश करते हैं, लेकिन टेक्नोलॉजी बहुत तेज़ी से भाग रही है, बहुत रैपिडली चेंजिंग सिनेरियो है।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
तो एक ये टेक्नोलॉजी के साथ कोप अप करना बच्चों की ट्रेनिंग के साथ ये, क्योंकि हर किसी की ट्रेनिंग को सेटअप करने के लिए कैपिटल कॉस्ट बहुत ज़्यादा है।
बिल्कुल।
किसी भी आज हमने अगर मैं उदाहरण के रूप में लूँ, सीएनसी मशीन एक होती है जिसमें कंप्यूटर, आज वो सीएनसी मशीन ट्रेडिशनल होती थी, हाथ से चलती थी, अब वो कंप्यूटर से चलती हैं।
जी। जी।
तो कंप्यूटर पे सीएनसी ऑपरेटर्स चाहिए, कटर्स चाहिए, वो एक मशीन 80 लाख रुपए की है, बहुत ज़्यादा है।
हम्म, हम्म। जो बहुत ज़्यादा है कॉस्ट।
या तो सरकार भी उसको सेटअप करने की कोशिश कर रही है, प्राइवेट वाले लोगों के साथ जिसके साथ हमारा टाई अप है, तो ये एक cost of the equipment training workshop को सेटअप करना एक बहुत बड़ा चुनौती है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
एक हमारी सबसे बड़ी चुनौती रहती है बहुत ही एक्सीलेंट ट्रेनर्स का मिलना, जिसके कारण ट्रेनिंग के और अच्छा प्रभाव पड़ सके।
जी।
हमारी कोशिश रहती है बेस्ट टू बेस्ट ट्रेनर चुनने की, पर एक कहीं ना कहीं ये अभाव है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
चौथा जो मैं अगर एक कारण मैं चैलेंज इसको समझता हूँ, बच्चों को मोटिवेट करना भी आप ट्रेनिंग लीजिए, ये एक बहुत बड़ा एक चैलेंज रहता है।
हम्म, हम्म। <laughs> बिल्कुल।
फिर उनको, क्योंकि ये प्रोग्राम 300 से 600 घंटे चलता है, उनको ज्वाइन करा के मोटिवेट रखना भी आप ट्रेनिंग कंप्लीट करें और लगातार आए, उनकी अटेंडेंस मैंडेटरी है, 75% अटेंडेंस मैंडेटरी है, तो उनको वहां उनको बांध के रखना आसान काम नहीं है।
जी। वो लगातार आए भी उसको। जी। हम्म, हम्म। आसान काम नहीं। जी।
तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है।
जी। कोई मैसेज आप तमाम युवाओं को देना चाहें?
युवाओं को तो सभी युवाओं से यही अनुरोध है भी जब तक आप अपनी स्किल की अपग्रेडेशन नहीं करेंगे तो आपको बेहतर रोजगार, अच्छा रोजगार या आप कह दीजिए बेसिक रोजगार भी आज के ज़माने में नहीं मिलने वाला। तो ये जो बेरोजगारी की मार है, इसको तोड़ने का सबसे कारगर जो शस्त्र है वो है स्किल को लेना।
जी।
तो आप अगर अपनी स्किल अपग्रेडेशन के लिए आना चाहते हैं तो हरियाणा कौशल विकास मिशन और हरियाणा सरकार बिल्कुल आपके साथ कदम से कदम मिलाकर चलने के लिए तैयार है और हर तरह की ट्रेनिंग हम आपको प्रोवाइड, निःशुल्क प्रोवाइड करने के लिए तैयार है।
जी, डॉक्टर विवेक अग्रवाल, आप कार्यक्रम में आए और इतनी महत्वपूर्ण जानकारी आपने तमाम दर्शकों को उपलब्ध करवाई, इसके लिए आपका बेहद शुक्रिया। और अपने तमाम दर्शकों से यही कहना चाहेंगे कि सरकार अपने भरपूर भरसक प्रयास कर रही है आपको रोजगार दिलाने के लिए, अब ज़रूरत है तो आपका आगे आने की। तो अब आपसे चाहेंगे अनुमति। नमस्कार।
नमस्कार।